दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं AGRI masti और आज का ये video lecture BSc agriculture second semester का Fundamentals ऑफ crop physiology, जिसको हिंदी में मौलिक फसल सस्य क्रिया विज्ञान कहा जाता है, उसका है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में टॉप 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आपको कवर कराया जाएगा, जो कि पेपर के दृष्टि से, परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन सभी पच्चीसों प्रश्न को आपको सिलेबस से बारीकी से छांट करके इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो मैं वीडियो बना रहा हूं तो इसका उद्देश्य ये है कि आप लोग अच्छे स्कोर कर पाएँ पेपर में। उसके लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा, सभी प्रश्नों को बारीकी से समझना पड़ेगा। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी आप बढ़िया से समझ पाओगे। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे जितने भी पेपर्स होने वाले हैं उसका आपको मटेरियल आसानी से मिलती रहे चैनल के माध्यम से। और आपको कुछ PDF Notes फ्री में बिल्कुल, अ, free of cost Telegram channel पे प्रोवाइड कराए जाएंगे, तो उसके लिए आप telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है। अब दोस्तों देर किए बिना हम लोग चलेंगे और प्रश्नों को प्रश्नों का सिलसिला शुरू करेंगे और सभी प्रश्नों को बिल्कुल बारीकी से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो सीरीज का पहला प्रश्न है, पादप शरीर क्रिया विज्ञान के पिता कौन है? यानी दोस्तों फादर ऑफ crop physiology. तो इसका जो जिस विषय के आप वीडियो देख रहे हैं, इस विषय के पिता स्टीफन हेल्स को कहा जाता है, ठीक है। स्टीफन हेल्स क्या है? फादर ऑफ प्लांट physiology है, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और नेक्स्ट है, पौधों की वृद्धि घटाने वाले हार्मोन का नाम। तो दोस्तों वह कौन सा ऐसा हार्मोन है जिसको, अ, जिसका प्रयोग पौधों की वृद्धि घटाने के लिए करते हैं? तो इसका नाम है आपका साइटोकाइनिन्स, ठीक है। साइटोकाइनिन्स हार्मोन से क्या होता है? पौधों की वृद्धि को घटाई जाती है। और नेक्स्ट है आपका, अ, पौधे लवण का अवशोषण किस रूप में करता है? तो दोस्तों जो पौधे होते हैं वो लवणों का, अ, अवशोषण ये आयनों के रूप में करते हैं। लवण का अवशोषण आयन के रूप में करते हैं, यहाँ पे आयन होगा, ठीक है। तो लवण का अवशोषण पौधे आयन के रूप में करते हैं, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। और नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण की प्रथम स्थिर उत्पाद क्या है? तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के प्रथम स्थिर उत्पाद पीजीए है। क्या है? पीजीए है। और दोस्तों इस प्रश्न को हर बार ही पूछा जाता है, सो ये प्रश्न तो 500% गारंटी है कि ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, तो आप लोग इस पे विशेष ध्यान दीजिएगा। प्रश्न रहेगा, आपसे पूछा जाएगा प्रकाश संश्लेषण की प्रथम स्थिर उत्पाद क्या होता है? तो पीजीए होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है, पौधे के द्वारा ऑक्सीजन निकलता है, यह किसने और कब खोजा? दोस्तों कंसेप्ट ये है कि जो ऑक्सीजन होता है वो पौधों के द्वारा निकल, निकलता है, तो ये तो बात सही है, लेकिन इस बात का पता कब और किसने लगाया? तो दोस्तों इस बात का पता जोसेफ प्रिस्टले नामक वैज्ञानिक ने लगाया, ठीक है। और कब लगाया इसके बारे में आपको कमेंट में कमेंट करके बताना होगा कि जो ऑक्सीजन का खोज जोसेफ प्रिस्टले ने किया और कब किया, तो आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका प्रकाश संश्लेषण में होता है दोस्तों, तो प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है? अ, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में स्थिरीकरण होता है, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो कार्बो कार्बोहाइड्रेट के रूप में फिक्सेशन हो जाता है, जिसका पौधा अपना यूज करते हैं भोजन के रूप में, ठीक है।
और जिसे स्टार्च वगैरह बनाते हैं और पौधे की वृद्धि विकास होती है और उसी से फल भी बनता है। और नेक्स्ट है प्रकाश संश्लेषण में होता है, यहाँ तक हो गया। और अगला है प्रदीप्तिकालिता या दीप्तिकालिता घटना की खोज किसने किया? दोस्तों तो दीप्तिकालिका यानी फोटोपीरियोडिज्म जो है उसकी खोज गार्नर और एलार्ड नामक वैज्ञानिक ने किया। गार्नर और एलार्ड नामक वैज्ञानिक ने दीप्तिकालिता का खोज किया, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका क्लोरोप्लास्ट के किस भाग में राइबोसोम होता है? दोस्तों क्लो, जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसका जो स्ट्रोमा पार्ट होता है उसमें आपका राइबोसोम स्थित रहता है। किसमें? राइबोसोम जो होता है क्लोरोप्लास्ट का वो आपका स्ट्रोमा में मौजूद रहता है। और नेक्स्ट है बिंदु स्राव से निकलता है। तो दोस्तों बिंदु स्राव से क्या निकलता है? तो बिंदु स्राव से लवणों का पानी में विलयन, ठीक है, लवणों का पानी में विलयन निकलता है। और नेक्स्ट है बिंदु स्वेदन कब होता है? तो दोस्तों बिंदु स्वेदन जो है ये आपका रात में होता है। कब होता है? तो नाइट में होता है। और नेक्स्ट है पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस अंग द्वारा होता है? तो दोस्तों जो पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है वो तीन अंग द्वारा मुख्य रूप से होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट में है स्टोमेटा और दूसरा है वातरंध्र और तीसरा है क्यूटिकल। इन तीनों से क्या होता है? वाष्पोत्सर्जन होता है पौधों में, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका प्रकाश श्वसन का सबस्ट्रेट होता है। तो, तो, तो दोस्तों प्रकाश श्वसन का सबस्ट्रेट क्या होता है? तो ग्लाइकोलेट होता है। इस प्रश्न को मैंने जो पिछली वीडियो बनाया था जिसमें पेपर सोल्यूशन डाला था, यानी जो प्रीवियस ईयर का पेपर है, प्रीवियस ईयर के पेपर में भी इस प्रश्न को इस प्रश्न को पूछा गया था और मैंने आपके सिलेबस से छांटा, इसमें भी ये प्रश्न है और ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको बार बार पूछा जाता है। और नेक्स्ट है प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश का कौन सा रंग अधिक अवशोषित होता है? तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण का जो क्रिया होता है उसमें किस रंग को सबसे ज़्यादा अवशोषित करता है पेड़ पौधे? तो उसमें जो लाल रंग होता है वो उसको सबसे ज़्यादा अवशोषित किया जाता है पेड़ पौधों के द्वारा, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में। और नेक्स्ट है वाष्पोत्सर्जन दर किससे मापते हैं? तो दोस्तों वाष्पोत्सर्जन दर को मापने के लिए सोनोमीटर का प्रयोग करते हैं। किसका? सोनोमीटर से वाष्पोत्सर्जन को मापा जाता है। दोस्तों ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। मैं बोल रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों काफ़ी खोजने के बाद, काफ़ी ढूंढने के बाद, आपके सिलेबस को छानबीन करने के बाद ये वीडियो बनाया जाता है। ऐसा नहीं कि जो मन में आया उसको उठा करके वीडियो में बना दें सिर्फ व्यूज़ के लिए, ऐसा नहीं है। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को अंत तक देखेगा उसको तभी पता चल पाएगा जब पेपर दे करके वो लड़का आएगा तो पता चलेगा कि नहीं जो वीडियो में बताया गया था उससे काफ़ी प्रश्न फंसे हैं। और आपको एक बता दूं कि आप ये मत सोचना कि जिस, जिस तरह से मैं लिखा हूँ ठीक उसी तरह से लिखा हुआ आपको प्रश्न मिले, हल्का फुल्का चेंज होगा लेकिन प्रश्न आपके सिलेबस से ही होगा और ये वीडियो आपका सिलेबस का ही है। और नेक्स्ट है आपका वाष्पोत्सर्जन दर सर्वाधिक कब होता है? तो दोस्तों वाष्पोत्सर्जन दर जो है वो सर्वाधिक कब होता है? तो दोपहर में होता है। क्यों कब होता है? तो ये दोपहर में होता है सबसे ज़्यादा। और नेक्स्ट है बिंदु स्राव किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों बिंदु स्राव जो है आपका हाइथोड्स द्वारा होता है। किसके द्वारा? हाइथोड्स द्वारा आपका बिंदु स्राव होता है। और इस प्रश्न को भी प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और नेक्स्ट है आई ए ए संश्लेषण के आवश्यक तत्व कौन सा है? तो दोस्तों आई ए ए संश्लेषण में आवश्यक तत्व जिंक है। दोस्तों अभी तक आपने जो पेपर सोल्यूशन वाला जो प्रीवियस ईयर का पेपर उसका वीडियो नहीं देखा तो उसको देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलिए, उसमें आपको वो वाला वीडियो का लिंक मिल जाएगा जिसमें मैंने प्रीवियस ईयर का पेपर के साठों प्रश्नों को हल करके आपको बताया था। और नेक्स्ट है आपका तरल रूप में पौधों के जीवित ऊतकों से पानी के हानि को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसको बिंदु स्राव कहा जाता है, यानी तरल रूप में पौधों के जीवित ऊतकों से पानी के जब हानि होता है उसको बिंदु स्राव कहा जाता है। और नेक्स्ट है कैल्विन चक्र निर्भर होता है। दोस्तों तो कैल्विन चक्र निर्भर होता है तो प्रकाश पर निर्भर होता है, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। और नेक्स्ट है ग्लूकोज के एक अणु के निर्माण के लिए कैल्विन चक्र होता है। तो दोस्तों ग्लूकोज के सिर्फ एक अणु के निर्माण के लिए कैल्विन चक्र छः बार होता है। कितने बार? छः बार, सिक्स टाइम। और नेक्स्ट है आपका क्रेब्स चक्र का आरंभ होता है। तो दोस्तों क्रेब्स चक्र का आरंभ पायरुविक अम्ल से होता है। कहाँ कब से क्रेब्स चक्र का आरंभ कहाँ से होता है? तो पायरुविक अम्ल से होता है। और नेक्स्ट है ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया किसमें होता है? तो दोस्तों ग्लाइकोलाइसिस का जो क्रिया है ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया। दोस्तों ये जो आपका वीडियो सीरीज चल रहा था Fundamentals ऑफ crop physiology का, इसमें मैंने आपको जो भी प्रश्न करा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो का यहीं पे हम लोग समापन करेंगे। लेकिन अगर आपको आ, आने वाले जितने भी पेपर्स हैं उन सभी का वीडियो टाइम टू टाइम चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे और मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।